फ्रेंड्स, ये सीलिंग फ़ैन है हमारे पास, ये आया है और हमें हल्का से ये जाम लग रहा है। अब हम इसको चेक करेंगे। तो सबसे पहले हम किस तरीके से इसको चेक करेंगे और मैं आपको इसको सही करके भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम सीरीज लगाएंगे और सीरीज में इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे, मतलब जहाँ पर डायरेक्ट तार लगते हैं वहाँ पर लगा के देखेंगे। तो हम तार लगा रहे हैं तो हल्का सा ये मतलब घूम रहा है और मैं आपको इसको देख रहा हूँ चला के, तो लेकिन ये क्या है कि घूम रहा है लेकिन पूरा सही तरीके से नहीं घूम रहा है, ऐसा लग रहा है जैसे जाम हो। तो फ्रेंड्स, जाम कंडीशन में अलग होता है, लेकिन अगर पंखा जाम नहीं है और आपको वो चेक करना है तो उसका कैपेसिटर अलग निकाल कर चेक करें, सीरीज से स्पार्किंग करके मतलब उसको भिड़ा कर देखें, उसमें सीरीज आनी चाहिए। और फिर इसके तीन जो तार हैं, तीन या चार तार जो भी हैं, उसकी कंटिन्यूटी सबकी आपस में बोलनी चाहिए। अगर वो नहीं बोलेगी तो फिर आपकी मोटर में प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पर इसमें प्रॉब्लम यह है कि इसमें जाम की प्रॉब्लम है। तो हम क्या करेंगे, इसको खोलेंगे और खोलने के लिए सारे ये पेच आपको खोलने तीन और ये क्लिप वगैरह इसकी हटा लेनी है। और दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि कोई सीलिंग फ़ैन जो होता है वो क्या है कि बहुत ज़्यादा हीट हुआ है, तो उसको खोलने में थोड़ी आप सावधानी बरतें क्योंकि उसके पेपर ज़्यादा हीट हो जाते हैं और जो खोलने में आपको परेशानी होती है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके पीछे के ढक्कन को, नीचे वाले ढक्कन को इस तरीके से निकाल लेंगे, बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है ये बुश वाला पंखा है, नीचे इसमें बुश है और ऊपर इसमें एक बेरिंग है। तो आपको आपको क्या करना है, नीचे का जो अगर ये बुश कट जाता है तो फिर आपको क्या है, नया बुश चेंज करना पड़ेगा, या फिर आप इसको लेथ मशीन वाले से यानी कि खरादी से बेरिंग का बनवा सकते हैं। लेकिन हम क्या करेंगे, अभी हम इसका बुश चेक करेंगे, अगर बुश सही होगा तो हम इसमें नया बेरिंग चेंज करके और फिर इसको चलाएंगे और मैं आपको दिखाऊंगा। इसकी आवाज़ भी काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। और दूसरा ये भी है कि ये मतलब पंखा हमारा अच्छे से वर्क करेगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये बेरिंग है और इस बेरिंग को हम पूलर से निकालेंगे। पूलर से निकालने का रीज़न ये है, एक तो ये आसानी से निकल जाएगा, दूसरा इसके जो पेपर हैं वो झड़ेंगे नहीं। तो यहाँ पर हम इस तरीके से इसको पकड़ के और चाबी से इस तरीके से कस देंगे और ये बेरिंग आसानी से ऊपर आ जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये बेरिंग ऊपर आ गया है और तारों को सीधा करके इस बेरिंग को निकाल लेंगे। तो इसके बाद हम नया बेरिंग लेंगे और नया बेरिंग, और आप यहाँ सिर से एक बार चेक कर लें कि हमारा पंखा अर्थ तो नहीं हुआ है खोलने करने में। हमारा पंखा ओके है, सीरीज कंटिन्यूटी बोल रही है, अर्थिंग भी नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इस कवर को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, पुरानी जो ग्रीस है उसको पूरी हटा लेंगे और फिर हम इसमें नया बेरिंग डालेंगे। इसमें बासठ जीरो दो नंबर बेरिंग लगता है और हम क्या करेंगे, पहले कवर में इसको सेट कर देंगे और कवर में सेट करने के बाद फिर इसके स्टेटर में हम इसको फिट करेंगे।
और फ्रेंड्स, आपको बुश है जो बुश को भी साफ़ कर लेना है अच्छे से कपड़े से, और इसमें नया बेरिंग आपको यहाँ लेना है। इस तरीके से इसको ठोक देना है और ऊपर से इसकी जो पत्ती है, ये पेच वाली पत्ती है जिससे ये आगे नहीं खिसके, इसको लगा देना है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं ये पत्ती को हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है और साफ़ करने के बाद इसमें हम तीन जो पेच हमने खोले थे वो तीनों पेच हम लगा देंगे और बिल्कुल अच्छे से टाइट कर देंगे इसको। और इसके बाद हम इस पर स्टेटर फिट करेंगे और मैं आपको इसके कनेक्शन भी बताऊंगा। हालांकि ये खैतान का पंखा है, खैतान का पंखा जो होता है इसमें मेन का कलर अलग आता है, ओरिएंट में अलग आता है और कोई और दूसरी कंपनी का होगा तो उसमें अलग आता है। सबके अपने कलर कोड होते हैं, मतलब मेन वायर के जो इसकी वायर निकलती है पंखे में से उसके। तो इसमें मैं आपको बताऊंगा खैतान का पंखा है तो इसमें कौन सी मेन होती है। आप यहाँ देख सकते हैं, हमको ये अच्छे से साफ़ करने लेना है इसकी जो पुरानी ग्रीस वगैरह है। अब हम इसको इस स्टेटर को भी साफ़ करेंगे और मतलब इसके बुश वगैरह को भी, और बुश में हल्का सा ऑयल डालेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं, इसको आप अच्छे से साफ़ कर लें अंदर तक पेचकस से इस तरीके से डाल के, कपड़ा डाल के, जो इसमें गंदगी होगी वो साफ़ हो जाएगी। और उसके बाद हम इसमें नया बिल्कुल साफ़ वाला ऑयल डालेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं ये जो ऑयल है बाइक में जो डलता है बाइक के इंजन में, वो ऑयल यूज करना है आपको। ये हमारे पास चालीस नंबर वायर है, सॉरी चालीस नंबर ऑयल है रेड कलर का, जो गाड़ी के इंजन में डलता है बाइक वगैरह के में, वो है। इसमें आपको ऑयल डाल देना है हल्का सा और फिर हम इसको फिट करेंगे। और फिर मैं आपको बताऊंगा इसकी आवाज़ काफ़ी कम हो जाएगी। और दूसरा ये भी है कि ये बहुत सीरीज में ही चलने लग जाएगा। तो आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से आपको ये लगा लेना है और ऊपर से हम इसको ठोक देंगे। ठोकते समय आप थोड़ा ध्यान रखें और इस तरीके से पूरा ठोक दें। और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसका नीचे का जो ढक्कन है उसको लगाएंगे। तो आप यहाँ देख सकते हैं बिल्कुल फ्री स्मूथ घूम रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अब हम इसका नीचे का ढक्कन लगाएंगे और नीचे का ढक्कन लगा के आपको क्या है कि जो पेचों के सुराख हैं उनको, उनको सेंटर में रखकर फिर इस तरीके से इसको लगा देना है। पेचों का ध्यान रखें और इस तरीके से इसको लगा दें और इसके तीनों पेच बराबर कस दें। बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। आप चाहे बेरिंग बदलना चाहें तो बेरिंग बदल सकते हैं। अगर आपके पास बुश आता है, मतलब बुश आपके पास मार्केट में मिल जाता है तो बुश भी इसका चेंज कर सकते हैं, कट गया है तो। लेकिन इसका बुश अभी इतना कटा हुआ नहीं है। हम इसमें पेच लगाएंगे और पेच लगाने के बाद टाइट करके हम इसके कनेक्शन करेंगे। कनेक्शन भी मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आपको कनेक्शन करने हैं। तो आप यहाँ देखें, बराबर से कस दें, हल्का फुल्का रह जाता है तो हल्की सी आप चोट लगा सकते हैं इसमें।
आप यहाँ देखें बिल्कुल ये फ्री है और इसके तीनों तारों को साइड में निकाल लेंगे और कंडेंसर की जो क्लिप है उसको हम यहाँ पर कसेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं सारे स्टेप मैंने आपको बता दिए हैं, बहुत ही आसान तरीके से आप इसको सही कर पाएंगे। तो ये हमने यहाँ पर कस दिया है और अब मैं आपको इसके कनेक्शन बताऊंगा। कनेक्शन खैतान का अगर ओरिजिनल वाइंडिंग है तो आपको मैं बताऊंगा इसमें कौन सी मैन होती है, कौन सी कॉमन होती है और कौन सी मतलब एक सिंगल वायर है जो डायरेक्ट होगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर इसमें जो लाल तार है वो मेन है। आप यहाँ देख सकते हैं जो रेड कलर की वायर है वो मेन है। ये सबसे नीचे आपको लगा देनी है, नीचे की पिन में, और फिर बीच की पिन में आएगी यहाँ पे आपकी नीली वायर। खैतान का जो पंखा आता है ओरिजिनल, उसके कनेक्शन है ये। नीली कॉमन आएगी, फिर पीली जो है, पीली कंडेंसर वाली मेन है। तो ये कनेक्शन इसका होता है। अब हम इसको क्या करेंगे, चला कर देखेंगे। एक तो इस, इस तरीके से कनेक्शन करेंगे सीधा चलेगा, और दूसरा ये भी है कि ये कनेक्शन आपको पता होंगे तो आप अगली बार कर सकते हैं कनेक्शन। तो यहाँ पर अब हम इसको चला कर देखेंगे, सीरीज में ही चलाएंगे हालांकि, और आपको दिखाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मैं लगा रहा हूँ सीरीज में इसको, और पहले हम सीरीज चेक करते हैं। तो यहाँ पर कोई अर्थिंग वगैरह कोई नहीं है। अब हम इसको पेचकस से उठाकर फिर आपको चला कर दिखाएंगे। आप यहाँ देख सकते हैं, और ये मैंने इसमें डायरेक्ट वायर लगाई और ये सीरीज में ही है, और आप देख सकते हैं ये पंखा हमारा काफ़ी स्पीड से चलने लग गया है। तो इस तरीके से आप सीलिंग फ़ैन को रिपेयर कर सकते हैं। इसके अलावा सीलिंग फ़ैन के बारे में कोई भी नॉलेज आपको चाहिए तो आप हमें ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, हम आपको उनके जवाब देंगे।